आज मैं आपके लिए बहुत ही ट्रेडिशनल immunity booster drink की रेसिपी लेके आई हूँ। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, साथ ही साथ ये सर्दी ज़ुकाम छींकों से हमें बचा के रखती है, हमारी इम्यूनिटी को बहुत ही स्ट्रॉन्ग रखती है। तो गैस पे मैंने कढ़ाई चढ़ा दी। अब यहाँ पे मैंने ऐड किया है एक टेबलस्पून देसी घी। फिर हम इसमें ऐड करेंगे एक टेबलस्पून बेसन। तो ये बेसन वाला दूध भी आप इसको कह सकते हैं। इसे पंजाब में sudka भी कहा जाता है। Winter में ये ड्रिंक पी जाती है। तो जो हमारी सर्दी ज़ुकाम बुखार होता है तो उसमें ये हमें बहुत ही राहत पहुंचाता है। तो हमें बेसन को बहुत ही अच्छे से भून लेना है, एकदम लाल कर लेना है। लो फ्लेम पे ही आपको भुनना है, लगातार चलाते हुए, नीचे से एकदम लगने न दें क्योंकि बेसन बहुत ही जल्दी भुन जाता है। तो देखिए मैं इसे लगातार चला रही हूँ। थोड़ी देर में आप देखेंगे कि बेसन एकदम लाल हो गया है, बहुत ही अच्छे से भुन गया है। तो जब बेसन अच्छे से भुन जाए उसके बाद ही आपको यहाँ पे हल्दी पाउडर ऐड करना है। तो यहाँ पे मैंने ऐड किया है एक तिहाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और इसको भी हम इसमें भून लेंगे। बहुत ही जल्दी हल्दी पाउडर इसमें भुन के रेडी हो जाती है। फिर हम यहाँ पे ऐड करेंगे एक तिहाई छोटा चम्मच सौंठ पाउडर। फिर हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच दालचीनी का पाउडर। और इन सबको ये देखिए लगातार चला लेंगे, लगने ना दें नीचे से। फिर हम इसमें ऐड करेंगे 300 मिलीलीटर दूध। ये एक बड़ा ग्लास दूध का है। अब इसे भी इसमें अच्छे से मिक्स कर दें, तेज़ हाथों से इसे मिक्स करें इस स्टेज पे कि बेसन इसमें अच्छे से मिल जाए। और इसी स्टेज पे हम इसमें कटे हुए चार से पाँच बादाम ऐड कर देंगे, बारीक काट के ऐड कर देंगे। तो देखिए मैं अभी इसे तेज़ हाथों से मिक्स कर रही हूँ कि बेसन दूध में अच्छे से मिल जाए। ये देखिए, और अब मैं यहाँ पे कटे हुए बादाम इसमें ऐड कर दूँगी। तो ये ड्रिंक जितनी ज़्यादा हेल्दी है उतनी ज़्यादा ये टेस्टी भी है। वैसे तो ये इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक है, लेकिन इसका स्वाद भी बहुत ही अमेजिंग आता है। तो इसे पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे हमें लगातार चलाते हुए पकाना है। तो देखेंगे ये दूध अपने आप गाढ़ा होने लगता है। बहुत ज़्यादा भी गाढ़ा हमें इसे नहीं करना है क्योंकि हमें इसे पीना रहता है। ये देखिए पाँच मिनट में ही इसकी थिकनेस ऐसी हो जाती है। तो अब लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे दो टीस्पून चीनी और फिर इसे भी एक मिनट के लिए पका लेंगे। और ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए। ये देखिए, क्योंकि इसे हमें पीना रहता है तो ऐसे ही आपको कंसिस्टेंसी रखनी है। फिर हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और इसे सर्व करेंगे। इसे आपको गरम-गरम ही पीना रहता है, तभी ये ड्रिंक बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है।
तो जैसा कि मैंने कहा, इसे पंजाब में sudka कहते हैं, बेसन दूध भी कहते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। और अगर आपने एक बार इसे बना ली तो आप बार बार बनाएंगे। सर्दी में तो इसका मज़ा ही दुगना आ जाता है। अगर आपको सर्दी ज़ुकाम है, छींकें आती हैं तो उससे ये आपको बचा के रखता है।